जे मातादीस सर्स्मती में आसमें आपका स्वागत है दिस वीडियो इस पॉंसर वाई एंस अकेडमी पालंपोर आज जो हम पढ़ेंगे LCM and SCF चलो शुरू करते हैं आर्मी जीडी 2019 LCM and SCF तो पहले LCM and SCF कोशन करने से पहले हम यह दोनों समझ लेते हैं कि होते कि हैं LCM, LCM को हिंदी में बोल गया है旋तना मतलब के आहां लग सर्व ही बोल सकते हो आप इस को और SCF SCF को बोल अ महत्तव मतलब इसको आप मस भी बोल सकते हो आप समझ आया की नहीं अ अब देखो अब समझते हैं किलसी मोड़ा इसके होते क्या है मतलव अलस्यूं कि अगर मैं फुलफाम लिखूं तो यह होती है दोस्तो लीष्ट कौमन हो मैज्टी पल और ऐस्टी की जो फुलफाम होती ही दोस्तो हाइस्ट कॉमन इसाग्टर अब इसको दोनों को हम समझेंगे दोस्तों लीस्ट कॉमन मल्टिपल और क्या दोस्तों हाइस्ट कॉमन फैक्टर मतलब क्या लसरब और क्या दोस्तों मसरब ठीक है यह समझते हैं लगुतम और महत्व तो पहले हम इसको समझते हैं एक्जामपल के तोर पर समझते हैं जैसे द कि छोटे से चोटा ऐसा नंबर मतलब किया कि चोटे से least common multiple multiple करना है और हमें चोटे से चोटा ऐसा least मतलब चोटा चोटे से चोटा ऐसा नंबर निकाला है जिससे क्या हुभाव करते 25 ही क। इते और 35 ही क्या करते दोस्तों भांज Tar Re uit मतलब 25 क्या है Uru तो दोस्तों याद रखना याल सिम जो निकाला जाता है एक अठा निकाला जाता है मैंने 25 लिख दिया 35 लिख दिया अब आपको पता ही होगा तो अब मैं पांसे जाता है तो मैंने यह चोटे से चोटा ऐसा नंबर आ गया है, कि पचीस भी एसको भाग करदेगा, और पैन कृटइस भी कि करदेगा इसको भाग करदेगा, अब आप समझें की निसमझें, अब देखो थोड़ डीटेल में समझातो, जैसे मानों कि मेरा मैन माना लेता कि छोटी सबोल नंबर होता वो .50 होटा तो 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 देखे, इसको कार देगा पर 35 से निहें कारच पाग काच समझारहया-क कि यह आए- सलभी देगा, जैसे मैं ले लेता अब आपको थोड़ा थोड़ा समझा आगए होगा आगे हैं जैसे हम पढ़ेंगे थोड़ा और डिटेल में आपको समझाने की मैं पूरी कोशिश करूँगा अब देखो यही सेम कोशन देदी है आपके पास 25 और कितना देदी है 35 और आप से पूछ लिया कि इसका के निकालो हाइस्ट कॉमन फेक्टर निकालो कोमन निकालो तो कभी भी आपने एलसी अफ लेना मतलब सोरी एसी अफ लेना आपने महसावर लेना तो वह हमेशा अलग लग लो देखो बड़ा वाला कभी भी आएगा तो उसको भी हम सॉल्व करेंगे आगे देखो 25 मतलब पहले बेसिक स क्यों बाया मतलब क्या कि जो से बड़ा नमबर जो कोमन है जो बड़े से बड़ा जो नंबर आया पाँ आए आया यह पांच के करेगा इस 25 को भी काड़ देगा और ये 5 के करेगा इस 35 को भी काड़ देगा ये बड़ी से बड़ा ऐसा नमबर है मतलो क्या हो गया बड़ी से बड़ा नमबर है जैसे फॉर ग्यांपल मैं साथ ले लेता हूं तो साथ 35 को तो काड़ देगा पर 25 को नहीं काड़ पा आपको बेस लेवल का आता है सिर्फ आपने इतना समझना है कि जो एल सिम होता लीश्ट कॉमर मल्टिपल एकठा हम सॉल्व करते हो जो भी करता है वो छोटे से छोटा से नमर आ जाता है जो 25 को भाग कर देता और 35 से भाग कर देता है अलग अलग करना और उन दोनों में कॉमन देखना जो कॉमन आ जाएगा मतलब हाइस्ट कॉमन फेक्टर बड़े से बड़ा से नमबर आ जाएगा जो 25 को भी कर देगा और 35 को भी कर देगा चलो इस टाइप के हम टाइब बन के अभी कोशन क्रैक करते है देखो टाइब बन में कैसे कोशन आपसे पूछे एस पर हिंदी में होगा तो हिंदी में लिखा होगा लखम मतलब क्या लगूतम ठीक है तो आपा य। चोटे से चोटा नमर निकाल आ तो लोकार निकाल लेते 15 आगे कितना गये चार आगे और कितना गया पंदर ऑदो से काता कितना। 2 वन जा 2, 22 जा 4 और कितना आगया । झांड है? और would म導 Washington Side 6 56 होता है ऍन्لام 1 तो फिर से जाता है? ማमद 7 और वाग। 6 और कितना आगया? 1 और कितना आगया? 1800 और 2 यक्षण खाता है 2 वन जा 2 15 एक़िन गया 6 और 9 जा 18 17 अब मुझे पता 3 से माइव तो आप पिसको लेना है तो आप इसको कर सकते हो عखे मैजी करें को डादो लोग फौट या इї ना और कितना के वायव आ गए तो मतलग इनको भी करना तो कितना आगे नाइनेट जा 72 और 72 को 5 से मल्टिप्लाई कर दे तो कितना आगे 10 और 5 735 तो आंसर कितना आगे 360 मत्द यह छोटे से छोटा ऐसा नंबर है आंसर के आया option B is the right answer 360 is the right answer मतलब यह क्या चोटे से छोटा ऐसा नंबर है कि 8 भी इसको डिवाइड कर देगा 15 भी से डिवाइड कर देगा और 72 के कर देगा इसको डिवाइड कर देगा तो आंसर क्या आया दोस्तों भी आया देखते हैं दोस्तों अफ नेक्स्ट कोशन देखते हैं नेक्स्ट कोशन भी क लिए सम देखेंगे उसे कैसे कर पारते हैं तहीं 2 से काटा डूबंग्ध 2020 और 13 से चला अब यह कितना आ गया 455 यहफ यह प्रीजह तो जाता देखो फाइव सीयवन से चला जाते है तो सेवन दुटू सेम्ठ ठूट्टीवंद डिम्टटें से चला अब इन दोनों में common क्या रहा दोस्तों, common जो आ रहा है वो 13 आ रहा है, मतलब यह बड़े से बड़ा ऐसा number है, 13 वो 26 को भी कार देगा, और क्या दोस्तों, 400 चुन्जा को भी कार देगा, तो इसका जो highest common factor आया, वो कितना आया, 13 आया, तो इसका answer क्या है, दोस्तों, 13 है, अभ देखो, type 2, type 2, जो paper point of view से पूछे जाते, अभी इस question को देखना देहां से, find the LCM, मतलब क्या लसब, मतलब छोटे से छोटा multiple पूचा हो, पर question के लिखो, दोस्तों, 1Y3, 2Y9, 5Y6, और कितना लिखो हुआ है, अगे, 4Y27, तो इस question को देखकर घवरा मा जाना, तो आप क्या कर आता है, देखो, RRB में भी आया हुआ है, आपको अगर ऐसा question दिख जाता है, तो याद रखना, जब भी आप से क्या पुछा हो, LCM पुछा हो, तो ऊपर वाले का क्या निकाल लो, LCM निकाल लो, समझ आया कि नहीं आया, और नीचे वाले का क्या निकाल लो, इसका उल्टा कै निकाल लो, LCM निकाल लो, मतलब अगर ऐसा ही same question आ गया और आप से पूछ लिया जाए, कि इसका SCF निकाल लो, तो मतलब क्या कि ऊपर वाले का SCF निकाल लो, तो नीचे वाले का कै निकाल लो, LCM निकाल लो, तो इसको question को solve करते हैं, तेकर ऊपर वाले का LCM, LCM लेने तो मुझे आता है तो ओन टू फाइव और कितना गया फोर आ गया तो ये ठूसे गया तो चतना गया 1522 झा फॉर और फिर से तूसे गया तो कितना गया 521 झा टू और तो यह से जाएगा कितना tenga 55 ऐसको मैंने भी नतीप्लाइग कर दिया वाली बैलियाग्र 23 नीचे वाली को ऒड़ना लग लेना तो सेफ करें लेते अलग लेतें तो अलग लेते हैं छै uce हगक कितना इस था इसoten घाटा कितना कितना यह तीन और तीन आ गया तीन께서 काटा दो नो टीन से काटा टीन से कांटा तीन से का टा टा कितना एक 其實 ऊンタस को मुझे लग ईहार है तो की आगे दो सब्सक्राइब तो मेरा जो आन्सर आगया वो कितना गया 20 upon 3 आ गया, क्या option इसमें है, हाँ, option C is the right answer, तो ये question ऐसे tackle आपको करना था, अभी देखते हैं तो दोस्तों, next question देखते हैं, next question क्या है, कि find the SCF of, SCF उचा हूँ और ऐसी form में है, मतलब कैसी form में है, 1 upon 2, 3 by 4, 4 upon 5, अब इससे क्या पुचा हूँ आप से SCF उचा हूँ, मतलब म सब्सक्राइब पुचा हूँ, तो आप उपर वाले का कह निकाल लो, SCF निकाल लो, और नीचे वाले का कह निकाल लो, आप क्या होगा दोस्तों, LCM निकाल लो, समझाई कि नहीं है, ऊपर वाले का LCM लेखते है, तो देखो, sorry, SCF देखते हैं, अब देखो, उपर वाले का जो SCF आप से पूछ रहा है तो यहां क्या common होगा तो ऊपर वाले का सीधा यांसर लिख दो क्या लिख दो वन लिख दो अब LCM पुछो LCM तो मुझे पता है कैसे 2 आ गया 4 आ गया और कितना गया 5 आ गया 1 है तो यहां भी क्या होगा कुछ नहीं होगा 1 y 3 होगा यह कितना होगा वन 2 मिल्टिप्लाइवे 2 होगा तो वन नहीं तो common आ रहा है तो कुछ नहीं common हो तो क्या होता कितना होते हैं 20 तो अंसर कितना गया वन वाइट 20 मत्रों ऑप्शन इस दा राइट अंसर समझ आया कि नहीं आया अभी देखते हैं टाइप 3 समझते हैं कि अभी टाइप बन आपका क्लेर हो गया होगा सिंपल सिंपल आगर आप से पूछ लेगा और टाइप 2 में क्या करेगा आप आपन करके ऐसे पूछ लेगा तो आपने जैसे सीम पुछ ओ तो उपर वाले का लिचसे बले का ना सिम निकालो अगर ऐसी फोग में दिए अगर आपसे सोर सिकल निकाल लो टो बट इस द तरी देखते हैं अब ठाय टृफ 3 में क्या है दोस्तों टाइप 3 में है कि find the LCM आपको LCM निकालना LC मतलब क्या लगुतम निकालना है मतलब किसका लगुतम निकालना है 2.5, 1.2, 20, 7.5 इसका के निकालना आपको LCM निकालना है तो चलो दोस्तों तो कभी भी ऐसा पॉइंट में आ जाये तो बस इसका क्या कर न जाना तो 25 की पेद्म가요 दस आ गया अब यह कितना गया बारह और पॉइंट के बाद किसे टर्म है एक टर्म है कितना गया दस आ गया अब यह पॉइंट तो है नहीं तो टुइंटी अपॉन कितना गया टूंटी अपॉन कितना गया टूंटी अपॉन कुछ नहीं है तो इसके नीचे क्यों नहीं होगा तो यह हटाया तो कितना गया, seven और नीचे हटाया, कितना गया, दूस्तो ten आ गया, समझ आया कि नहीं आया, अब आपने के करना, जैसे यह आप, point हटा दोगे, तो अब आपने देखना है, कि यहां पर भी 10 है, जो maximum है, यहां पर 10 है, यहां पर भी 10 है, तो यहां पर भी क्या यहां पर, अगर यहां पर hundred होता, तो यह सारे क्या बना लेने है, मैंने hundred hundred बना लेने, maximum जो होगा, वो बना लेना, अब यहां पर maximum क्या 10 है, तो यहां पर क्या बना लो, 10 मना लो, देखो, यह 10 यह बना लिए, तो एक zero कहा लगी, ऊपर लगी, अब मुझे बताओ, कि अगर कभी आपसे, इल सिम पुछे है, टाइप 2 में सीकétais, कि कभी भी आपसे, इल सिन पुछे तो ऊपर वाले का के निकाल लो, के निकाल लो, बेसे बुचे तब अपर वाले का के निकाल लो, 15 आ गया, 5 से फिर से काड़ देता हूँ, तो 5 बन जा 5, 12 तो जाता नहीं है, 5, 8 जा 40, 5, 3 जा 15, अब 2 से जा जाता है, 25, 25, 25, 2 जा 50, 52 जा 100, और 102 जा 200, 200 कितना हो जाता है, 600 हो जाता है, और नीचे वाले का EFC बोलो हुआ है, तो यह कहा, दो सेंग है, तो कितना आ जाएगा, तो जी तो से 0 काटी, तो बस मेरा जो अंसर आ गया है, वो कितना आ गया, दो 60 आ गया, मतलब, option A is the right answer, समझ आए कि नही अभी एक और last question देखते हैं आज के type 3 का, type 3 का question है, इसमें आप से क्या पूछ रहा है कि find the SCF, SCF पूछ रहा है पर point में दियो हो, पॉइंट में कैसे दियो हो, 0.12, 1.8, 0.09 दिया हो, तो मुझे पता कि इसे solve कैसे करते हैं, तो पहले मैं point हटा ले तो टॉलब लिख दिये, मानूं कि हाँ point है नहीं, तो टॉलब ही होगा, point के बाद किदिने term है, 1,2, तो कितना आ गया, 100 आ गया, अब यह point के बाद किदिने term है, तो कितना आ गया, 10 आ गया, यह point के बाद किदिने term है, दो टर्म है, तो कितना गया, 00 आ गया, अब मुझे पता कि नीचे वाले सेम करने है, अब मुझे पता कि यह 100 है, यह 100 है, तो यह भी कर लो, 100 कर लो, सेम कर लो, अब समझ आया है, अब आप से SCF पूश रहा है, तो कालते है, तो यह 12 आ गया, यह कितना गया, 180 आ गया, और यह कितना गया, 9 आ गया, अब 2 से काटा कितना गया, 6 और 2 से काटा कितना है, 3 और यह 3 से चला गया, अब यहां से काटा देखो, 2 से काटा कितना है, 90, 2 से काटा 45, 3 से काटा कितना है, 15, मतलब 3 से काटा 5, फिर 5 से का और यहां भी three डिया और आ फो जो जो पर बॉस पोईंट रगा तो हमने यह हमने यह सिखा करम सिंपल सिंपल कैसे निकालते हैं की निकालते हैं टाइप टू में हमने सखा कि upon में दियो तो LCM पूछा, तो ऊपर वाले का LCM, नीचे वाले का SCF और यह हमने सीख लिया और type 3 में हमने सीखा कि point दिया हो तो ज्यादा घवराना नहीं, यह नहीं कि काटने लग पड़ें, आप तो time क्या मतलब time ज्यादा कि हो जाएगा तो आप सीदह सीदह इन question को ऐसे ही करना कि आपने बाहरा करना पॉइंट अटाना नीचे वालों को बराबर कर लो क्योंकि कभी लिये जाता है तो उनकी जो सेम ही होंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है दोस्तो तो वीडियो को लाइक करें वीडियो को शेर करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलना ताकि आने वाली नोटिफिकेशन को आप मिस ना कर सकें जै माता दी